नमस्कार दोस्तों दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे UP POLICE exam के बारे में। जी हाँ दोस्तों, कांस्टेबल भर्ती एग्जाम 27 और 28 को दो दो शिफ्ट में हुआ था। यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे एग्जाम पूरा हो चुका है, अभी 28 तारीख का भी हो चुका है। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे इसके एक्सपेक्टेड cut off के बारे में। जी हाँ दोस्तों, सेफ स्कोर क्या रहेगा इस एग्जाम का डिटेल में हम इस वीडियो में जानेंगे UP POLICE के बारे में, क्या cut off रहेगी, आपका क्या स्कोर रहेगा इस एग्जाम को पास करने के लिए, मेल और फीमेल का अलग अलग डिटेल में जानेंगे। बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक। तो दोस्तों सबसे पहले इस वीडियो में बात करते हैं यहाँ पे इस एग्जाम के लिए टोटल पोस्ट की। उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ यहाँ पे टोटल पोस्ट थी इस एग्जाम के लिए, जिसमें से अगर हम बात करें सिविल पुलिस की तो इकतीस हज़ार तीन सौ साठ सिविल पुलिस की पोस्ट थी। इसके अलावा रिजर्व पोस्ट है यहाँ पे अट्ठारह हज़ार दो सौ आठ के करीब थी यहाँ पे पोस्ट है। तो दोस्तों यहाँ पे मतलब बात करेंगे हम मेल मेल की और फीमेल की अलग अलग। अगर मैं बात करूँ फीमेल के पोस्टों की तो दोस्तों यहाँ पे इकसठ सौ के आसपास फीमेल की पोस्ट भी थी। दोस्तों अगर बात किया जाए यहाँ पे पेपर लेवल की तो यहाँ पे हिंदी, जीके, मैथ और रीजनिंग चार सेक्शन में यहाँ पे पेपर डिवाइड था। बात करूँ हिंदी की तो यहाँ पे हिंदी थोड़ा इजी लेवल का आया था, इसलिए मतलब हो सकता है कहीं ना कहीं मतलब यहाँ पे थोड़ा स्कोरिंग लेवल हो सकता है, यहाँ पे स्कोरिंग सब्जेक्ट था ये एक तरीके से। बात करूँ अगर जीके की तो जीके मॉडरेट लेवल था, मतलब थोड़ा हार्ड ही मान के चलिए, मतलब क्योंकि क्वेश्चंस थोड़ा डीपली पूछे गए थे तो यहाँ पे मतलब हो सकता है कहीं ना कहीं लोगों में थोड़ा सा मतलब ये मान के चलिए पाँच दस क्वेश्चन अटैम्प्ट किए हो या फिर ज़्यादा मतलब नेगेटिव में चले जाएंगे, मान के चलिए आप। अगर बात करूँ यहाँ पे मैथ और रीजनिंग की तो दोस्तों रीजनिंग ईजी सेक्शन था कंपेयर करूँ हिंदी से तो वही मैथ सबसे हार्ड यहाँ पे सेक्शन था, मॉडरेट लेवल कह सकते हैं हम, ईजी टू मॉडरेट भी नहीं कहेंगे इसको, मॉडरेट टू एडवांस कहेंगे, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे लेंथ ही पेपर था एक तरीके से। अगर जिन लोगों ने मैथ अटैम्प्ट किया है सबसे लास्ट में तो कहीं ना कहीं उनके चार पाँच क्वेश्चन छूटे, तो इस हिसाब से कहीं ना कहीं उनको थोड़ा लॉस हो सकता है दोस्तों। वेल यहाँ पे ये था डिटेल में आपका एनालिसिस पेपर का दोस्तों। मतलब चारों शिफ्ट में सेम पेपर था, ऐसा मतलब कुछ ज़्यादा ऐसा नहीं था कि किसी शिफ्ट में हार्ड था या किसी में इजी। हाँ थोड़ा बहुत उन्नीस बीस का फ़र्क हो सकता है दोस्तों। तो कहीं ना कहीं हमें लगता है यहाँ पे इस एग्ज़ाम में नॉर्मलाइजेशन क्या मतलब यूज किया जाएगा, नॉर्मलाइजेशन होगा आपका इस एग्ज़ाम के इस एग्ज़ाम में दोस्तों, ये मान के चलिए। क्योंकि दोस्तों कहीं ना कहीं मतलब यहाँ पे न्यूज़ निकल के आ रही है, सेकेंड शिफ्ट वाला पेपर जो लिया गया था अट्ठाईस तारीख को वो थोड़ा बहुत हार्ड लेवल का था, तो इस हिसाब से कहीं ना कहीं हो सकता है कि सेकंड शिफ्ट वालों के थोड़े चांसेस बनते हैं यहाँ पे चार पाँच नंबर इंक्रीज होने के, कंपेयर करें फर्स्ट शिफ्ट है सब फर्स्ट शिफ्ट से तो। तो वेल दोस्तों अभी बात करते हैं यहाँ पे एवरेज cut off की। उससे पहले मैं आपको बता दूं यहाँ पे 150 क्वेश्चन थे दो मार्क्स के, तो इस हिसाब से आपका 300 नंबर का पेपर हो जाता है दोस्तों। वन फोर्थ यहाँ पे मार्किंग रखी गई है जो कि ज़्यादा नहीं है कंपेयर टू अदर एग्जाम के। तो इस हिसाब से दोस्तों अगर आपने मतलब कुछ ज़्यादा नेगेटिव भी किया होगा तो यहाँ पे कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं दिखेगा आपको। तो यहाँ पे फाइनली अगर हम बात करें यहाँ पे मेल cut off की सबसे पहले तो दोस्तों ये देखिए आप जनरल की 180 से एक के आसपास आपकी इस बार cut off रह सकती है। वहीं अगर ओबीसी की बात करूँ यहाँ पे मैं तो 170 से 175 के आसपास यहाँ पे ओबीसी की cut off रह सकती है। एस सी एस टी की दोस्तों आपके 165 से 160 के बीच में वेरी करेगी। हो सकता है कहीं ना कहीं चार पाँच नंबर थोड़ा कम ही हो सकता है, ये मान के चलिए। यहाँ पे जो हमने cut off बताई है वो मैक्सिमम है, ये मान के चलिए आप। तो अगर आपके cut off इस रेंज में आती है, आपके सेफ स्कोर बन रहे हैं यहाँ पे इस रेंज के अंदर, तो ये मान के चलिए कहीं ना कहीं आपका सिलेक्शन हो सकता है फाइनली इस जॉब के लिए दोस्तों। वही दोस्तों यहाँ पे अगर आगे वीडियो में बात करूँ मैं फीमेल cut off की, तो जनरल 170 से 175 के आसपास जा सकता है इस बार। थोड़ा सा हाई ज़रूर जाएगा इस बार क्योंकि पोस्टें थोड़ी कम है कंपेयर टू मेल के, तो उस हिसाब से अगर ओबीसी की बात करूँ 165 से 170 के बीच में वेरी करेगा आपका। एस सी एस टी की दोस्तों बात करें तो वही 160 से एक सौ पैंसठ के बीच में आपका एस सी एस टी इस बार जाने की उम्मीद है दोस्तों। हो सकता है कहीं ना कहीं ये मैक्सिमम हो, चार पाँच नंबर आप इसमें मतलब ये मान के चलिए अगर आपके आते हैं इस एवरेज में आपके मतलब cut off या नंबर बन रहे हैं तो आपका सिलेक्शन हो सकता है कहीं ना कहीं इस एग्जाम में। तो वेल दोस्तों यही थी आपकी एक्सपेक्टेड cut off. तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करें, शेयर करें तथा हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि ऐसे एग्जाम से रिलेटेड सारी की सारी न्यूज़ और नोटिफिकेशन आपको समय समय पर और सबसे पहले मिलती रहेगी। धन्यवाद दोस्तों।